हेलो एवरीवन, आज है 16 नवंबर और जो आज के करंट अफेयर के टॉपिक रहेंगे उसके अंदर सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, रिपोर्ट ऑन म्यूनसिपल फाइनेंसिस, और उसके बाद state of edible oil sector in India, फिर सबसे लास्ट टॉपिक रहेगा आचार्य कृपलानी, और उसके बाद expert committee on Svamitva scheme. ये चार टॉपिक आज हम पढ़ने वाले हैं। तो पहला देखते हैं report on municipal financing. Recently the R B I, Reserve Bank of India, इन्होंने एक रिपोर्ट को रिलीज़ किया है, report on municipal financing, compiling and analysing budgetary data for 201 municipal corporation across all the states. कि भाई जितनी भी स्टेट्स हैं उनके अंदर 201 म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, तो उनका क्या बजट है, कैसे वो उसको बनाते हैं और कैसे उसको खर्च करते हैं, तो इसके ऊपर पूरी एक रिपोर्ट बनाई गई है जिसको क्या बोला गया है, रिपोर्ट ऑन म्यूनसिपल फाइनेंसिंग। किसके द्वारा बनाई गई है, आरबीआई के द्वारा। आरबीआई क्या एक्सप्लोर कर रही है इसमें, alternative source of financing for municipal corporation. ये इसी थीम को लेके चल रहे थे। What is municipal corporation in India? The municipal corporation is a urban local government. ये क्या है, अर्बन लोकल गवर्नमेंट है जो कि रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए, डेवलपमेंट के लिए। किसकी, मेट्रोपॉलिटन सिटी। जितने भी मेट्रोपॉलिटन सिटी सिटी है ना, जो बड़ी बड़ी सिटीज़ है जिनके अंदर पॉपुलेशन 10 लाख से ज़्यादा है, तो वहाँ पे क्या काम करती है, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन काम करती है। इसको क्या क्या नाम से जाना जाता है, महानगर पालिका, नगर पालिका, नगर निगम या फिर सिटी कॉरपोरेशन के नाम से भी इसको जाना जाता है। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था, सॉरी कब कैसे एस्टेब्लिश हुई थी स्टेट के अंदर, by the act of state legislature. किसी भी स्टेट के का जो लेजिस्लेचर है उसके हिसाब से इसको एस्टेब्लिश किया जाता है। यूनियन टेरिटरी की बात करें तो वहाँ पे एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, क्योंकि देखो यूनियन टेरिटरी को कौन चलाता है, डायरेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट चलाती है, तो यहाँ के जो भी एक्ट बनेंगे वो कौन बनाएगा, पार्लियामेंट बनाएगा। म्यूनसिपल गवर्नमेंट है rely heavily on the property tax, कि जो ये पैसा आता है ना इनके पास, उसमें बेसिकली सबसे ज़्यादा पैसा इनको कहाँ से मिलता है, प्रॉपर्टी टैक्स से मिलता है, जिससे यहाँ अपनी सिटी का ये कामकाज चलाते हैं। पहली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन सन 1688 के अंदर मद्रास के अंदर बनाई गई थी। उसके बाद 1726 के अंदर बॉम्बे और कैलकाटा के अंदर भी इसको स्टार्ट किया गया था। कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविज़न की बात करें तो in the constitution of India no provision was made for the establishment of local self government. Local self government के के लिए कोई क्या है ना, कोई भी प्रोविज़न यहाँ पे नहीं रखा गया except for the incorporation of article 40। Article 40 क्या है डीपीएसपी का, ये आप मेरे को कमेंट सेक्शन के अंदर बताओगे। The seventy fourth amendment act of 1992, 1992 की जो चौहत्तरवीं अमेंडमेंट एक्ट हुई थी, उसके अंदर एक नया पार्ट इंसर्ट किया गया था, पार्ट नाइन ए, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन के। जो वो किससे डील करता था, वो करता था कि म्यूनसिपालिटीज़ का एडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलाया जाएगा, कामकाज कैसे चलाया जाएगा म्यूनसिपालिटीज़ और नगर पालिका का। उसके साथ ही आर्टिकल 243 पी से लेके जेड जी तक इसमें एक नया शेड्यूल ऐड किया गया था, शेड्यूल ट्वेल्थ, जो कि जिसके अंदर 18 आइटम थे। वो भी किससे रिलेटेड है, म्यूनसिपालिटी से के एडमिनिस्ट्रेशन से ही रिलेटेड है, ठीक है। ये तो था शेड्यूल 12 किससे, म्यूनसिपालिटी कॉरपोरेशन के लिए। और जो शेड्यूल 11 है वो किससे रिलेटेड है, वो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना। इसकी फाइंडिंग क्या रही रिपोर्ट की, poor working of municipal corporations, कि भाई म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का जो वर्किंग है वो काफ़ी बिगड़ा हुआ है। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो काफ़ी खामियां पाई गई इनके वर्किंग पैटर्न के अंदर, क्योंकि यहाँ पे कोई किसी भी तरह का कोई भी इम्प्रूवमेंट नहीं दिखा कि भाई इसको हमने इंस्टीट्यूशनलाइज भी कर दिया, इन, इनका स्ट्रक्चर भी अच्छा बना दिया गवर्नमेंट, ठीक है, गवर्नमेंट INDIA के अंदर, लेकिन फिर भी इनके अंदर कुछ खासा बदलाव नहीं मिला। और ऐसा क्यों? क्योंकि देखो एक तो इनके पास फाइनेंशियल ऑटोनॉमी नहीं है, ठीक है। Most of the municipalities only prepare their budget, ये सिर्फ अपना बजट प्रिपेयर करते हैं, ठीक है, और उस बजट को फिर ये ढंग से क्या है ना आगे जाके ये ऑडिट नहीं होता, और ना ही इसकी कोई बैलेंस शीट बनाई जाती, ना ही इसका कैश फ्लो का मैनेजमेंट होता है कि पैसा कहाँ से कहाँ पे जा रहा है, है ना, कि कभी कम आ रहा है तो कभी ज़्यादा आ रहा है। तो उससे है ना जो इनके काम करने की जो तरीका है उसके अंदर काफ़ी कमियाँ पाई गई है। While the size of municipal budget in India is much smaller, इनको काफ़ी कम पैसा दिया जाता है, ठीक है, जिससे जिस उसी पैसे से इनको है ना सारा डेवलपमेंट करना, कामकाज देखना पड़ता है सिटी के अंदर, तो जो कि पॉसिबल हो नहीं पाता। और बेसिकली किस पे डिपेंड करते हैं, हमने पढ़ा था प्रॉपर्टी टैक्स पे, ठीक है, और छोटी बहुत थोड़ी बहुत इनको गवर्नमेंट की तरफ से कुछ क्या ग्रांट्स मिल जाती हैं, लेकिन फिर भी है ना ये अपना कामकाज ढंग से कर नहीं पाते पैसे की कमी की वजह से। Minimal capital expenditure, municipal corporation committed expenditure in the forms of the establishment of expenses, administrative cost, कि भाई जो इनका खर्चा है ना एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने में आ जाता है, ठीक है, कुछ इंटरेस्ट या फिर फाइनेंसिस चार्ज हैं वो बढ़ते रहते हैं। Municipal corporation mostly rely on the borrowing from the banks, कि जब इनके पास पैसे की कमी होती है तो और काम भी करना है तो फिर ये कहाँ जाएंगे, बैंक्स के पास में जाएंगे, कुछ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के पास में जाएंगे, ठीक है, उनसे लोन मांगेंगे, वहाँ से भी नहीं मिलेगा तो सेंटर के पास जाएंगे, स्टेट गवर्नमेंट के पास जाएंगे, वहाँ से फिर इनको कुछ लोन्स मिलेगा, ठीक है, for municipal bonds.
तब जाके अपना काम का स्टार्ट करते हैं। Municipal revenue expenditure in India have stagnated, कि कितना रह, कहाँ पे ही खड़ा है, करीबन एक परसेंट जी डी पी का, ठीक है, पूरे दस साल तक देखा जाए तो। In contrast municipal revenue expenditure account for seven point four percent of G D P in Brazil. Brazil की बात करें तो वहाँ की साढ़े सात परसेंट जी डी पी का हिस्सा है एम सी, एम सी मतलब म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, और छः परसेंट कहाँ पे, साउथ अफ्रीका के अंदर। अब बात करते हैं नेक्स्ट की, ineffective state financing commissions. Government have not set up state financing financial commissions in a regular and timely manner, कि भाई जो स्टेट गवर्नमेंट है ना वो स्टेट फाइनेंशियल कमीशंस का गठन नहीं करती, जो कि हर पाँच साल में होना चाहिए। और अगर ये इनका गठन नहीं होगा, ठीक है, तो इनका जो फाइनेंस वगैरह है वो अच्छे से संभाला नहीं जाएगा, और उसका सबसे बड़ा नुकसान कौन खामियाजा भुगतता है, जो लोकल गवर्नमेंट से, लाइक म्यूनसिपल कॉरपोरेशन होगी या पंचायती राज होगी। नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा, state of edible oil in sector in India. India के अंदर जो एडिबल ऑयल का सेक्टर है उसके बारे में बात करते हैं। Recently, Center pointed out that India is already importing and consuming oil derived from the genetically modified crops. जो जीएम क्रॉप्स हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं, हम बेसिकली सबसे ज़्यादा ऑयल उन्हीं के सीड्स से कंज्यूम करते हैं INDIA के अंदर। और जो गवर्नमेंट है उसने अभी एनवायरनमेंट क्लियरेंस के लिए प्ली लगा रखी है कि जिससे जो जेनेटिकली मॉडिफाइड मस्टर्ड है, ठीक है, सरसों, तो अगर वो पास हो गई तो क्या है ना, फिर हमको जितने एरिया के अंदर जो हम ट्रेडिशनल मस्टर्ड की खेती करते हैं, सरसों की खेती करते हैं, तो वहाँ पे जेनेटिकली मॉडिफाइड अगर सरसों की खेती करेंगे हम तो उससे हमको और ज़्यादा बेनिफिट होएगा। मतलब उतने ही एरिया के अंदर इसका जो बीज होगा वो हमको ज़्यादा पैदावार देगा। Also around 9.5 million tons of genetically modified cotton seed is produced annually. हर साल देखा जाए तो साढ़े नौ मिलियन टन का हम बीज का उत्पादन करते हैं कॉटन के, जो कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है एक, ठीक है। और एक पॉइंट दो million ton of million ton cotton oil हम प्रोड्यूस करते हैं हमारे खुद के लिए भी, और साढ़े छः million ton cotton seed produce करते हैं किसके कंजप्शन के लिए, एनिमल के फीड के अंदर। आपने देखा होगा यहाँ पे क्या बोलते हैं उसको, बिनोला, ठीक है, बिनोला बोलते हैं जिसको गाय या फिर भैंस वगैरह को दिया जाता है। What is the state of edible oil sector in India? Edible oil sector India के अंदर अभी इसकी फ़िलहाल क्या कंडीशन है?
भाई इंडियन इकोनॉमी में काफ़ी बड़ा रोल निभाता है। India is largest producer of oil seed in the world. पूरे वर्ल्ड के अंदर देखा जाए तो INDIA ऑयल सीड का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है। Oil sector occupies an important position in agriculture economy. Agriculture economy के अंदर भी अहम भूमिका निभाता है। India account for the estimate production of छत्तीस पॉइंट पाँच छः million ton of nine cultivated oil seed during the 2020 से 21 के टाइम के अंदर हमने कितना प्रोडक्शन किया, करीबन छत्तीस पॉइंट पाँच छः मिलियन टन का ऑयल सीड, ठीक है, ऑयल सीड्स का प्रोडक्शन किया as per the data released by Ministry of Agriculture. India is the world's second largest consumer, second largest consumer हैं हम, ठीक है, सबसे ज़्यादा ऑयल यूज़ करते हैं, second largest consumer of and number one importer, सबसे ज़्यादा इंपोर्ट भी करते हैं वेजिटेबल ऑयल INDIA के अंदर। एट प्रेजेंट INDIA मीट्स करीबन पचपन से साठ परसेंट जो हमारी रिक्वायरमेंट है वो हम इंपोर्ट से पूरी करते हैं। देखो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करते हैं लेकिन उससे हमारा खुद का पेट भी नहीं भरता, इसलिए हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं INDIA के अंदर, ठीक है। कितना, पचपन से साठ परसेंट, जिसके अंदर जो बासठ परसेंट ऑयल है वो कहाँ से आता है, इंडोनेशिया और मलेशिया से। एडिबल ऑयल की बात करें तो सोयाबीन ऑयल कहाँ से आता है, बाईस परसेंट हम कहाँ से इंपोर्ट करते हैं, अर्जेंटीना और ब्राज़ील से। सनफ्लावर सूरजमुखी का तेल की बात करें तो पंद्रह परसेंट इंपोर्ट करते हैं यूक्रेन और रसिया से, क्योंकि सबसे ज़्यादा खेती यहीं पे होती है इसकी। Type of oil commonly used in India, India के अंदर सबसे ज़्यादा कौन से कौन से सीड्स का ऑयल यूज़ होता है, ग्राउंड नट हो गया, मस्टर्ड हो गया, रेप सीड हो गया, सेसमी या फिर सनफ्लावर, ये थोड़ी स्पेलिंग गलत है, लाइन सीड, नाइजर सीड्स या फिर castor oil. Soybean and sunflower have also assumed the importance in recent year के अंदर इनकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड बढ़ गई। कोकोनट है वो एक तरह की प्लांटेशन क्रॉप से हमको मिलता है कोकोनट ऑयल। और फिर non conventional oil like rice bran oil, ठीक है, कॉटन सीड ऑयल, ये काफ़ी, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक्सपोर्ट और इंपोर्ट पॉलिसी की बात करें तो एडिबल ऑयल की ये होती है बेसिकली ओपन जनरल लाइसेंस के द्वारा। In order to harmonise the interest of farmers, processors and consumer, government reviews the duty structure of edible oil from time to time. कि भाई अगर कोई किसान है वो बाहर विदेश में इन चीज़ों को बेच बेचता है तो है ना गवर्नमेंट क्या है ना टाइम टू टाइम देखती रहती है इस पर कितना टैक्स लगाना है और कितना नहीं, कि भाई हमारे जो किसान हैं उनका क्या है ना फ़ायदा होता रहे, उनको कोई नुकसान ना हो।
गवर्नमेंट के द्वारा कुछ इनिशिएटिव की बात करें तो the government of India launched national mission on edible oil. Edible oil के ऊपर नेशनल मिशन इन्होंने स्टार्ट किया है, जिसके अंदर जो पाम ऑयल है इसके लिए सरकार ने स्कीम चलाई है जो कि सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। सेंटर भी उसके अंदर कुछ पैसा लगाएगा और स्टेट गवर्नमेंट भी, ठीक है, सिक्सटी फोर्टी के रेशो में कि भी साठ परसेंट हिस्सा कौन लगाएगा, पैसा लगाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट, और बच गया जो चालीस परसेंट वो लगाएगी स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। इसको इसके अंदर स्पेशल फोकस किया गया है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के अंदर और साथ ही अंडमान और निकोबार आइलैंड के अंदर। यहाँ पे प्रपोज किया गया है कि साढ़े छः लाख हेक्टेयर की एक्स्ट्रा ज़मीन दी जाएगी किसके लिए, पाम ऑयल के लिए 2025 से 26 तक। In order to improve and systematize the data management system in the vegetable oil sector, the director and the director of sugar and vegetable oil, जो कि जो डायरेक्टर हैं शुगर और वेजिटेबल ऑयल के, कौन से डिपार्टमेंट के अंदर, department of food and public distribution के अंडर में, उन्होंने एक वेब बेस्ड प्लेटफॉर्म क्या है ना डेवलप किया है, जहाँ पे आप कितना ऑयल प्रोड्यूस हुआ है वेजिटेबल से और उसका कितना रिटर्न हुआ है वो सब यहाँ पे क्या है ना आप अपलोड कर सकते हो टाइमली मैनर के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे वही सब बताया गया है। अब बात करते हैं स्वामित्व स्कीम की। अभी क्या है, एक्सपर्ट कमेटी बैठाई गई थी स्वामित्व स्कीम की, उन्होंने अपनी रिपोर्ट को रिलीज़ किया गया है। कहाँ पे, national conference on Svamitva scheme, जो कि एक रूरल प्लानिंग मतलब क्या है ना, एक minute. Recently the report of expert committee on Svamitva scheme was released during the national conference. जो स्वामित्व स्कीम के ऊपर जो नेशनल कॉन्फ्रेंस हो रही थी वहाँ पे इसको रिलीज़ किया गया है। The report provide that the guideline principle that state may adopt, कि भाई इस रिपोर्ट के अंदर जो गाइडलाइंस बताई गई है वही फॉलो करनी चाहिए स्टेट को, ठीक है। अगर आपको स्वामित्व स्कीम के जो ऑब्जेक्टिव हैं उनको अच्छे से कवर अप करना है। हाइलाइट्स क्या हैं, the expert committee was form 2022 के अंदर इसको फॉर्म किया था, consisting of domain expert from land governance, banking, survey of India, national informatics centre, geographic information system, state revenue, Panchayati Raj department, industry and premier planning, architecture institute. तो ये जितने भी डिपार्टमेंट है ना, सबसे लोगों को उठाया गया है, ठीक है। सर्वे वाले सर्वे करेंगे, बैंकिंग वाले वहाँ पे जाके भाई कितना लोन उन लोगों को दिया जा सकता है, क्या करा जा सकता है, ठीक है। नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर ये क्या करते हैं, ये भी अपना डेटा इकट्ठा करते हैं। ज्योग्राफिक इंफॉर्मेशन सेक्टर, वहाँ की जो ज्योग्राफिक लोकेशन है या फिर किन किन लोगों के नाम पे कितनी ज़मीन है, वो सब डेटा वहाँ पे इकट्ठा करता है। स्टेट और पंचायती राज डिपार्टमेंट क्या है, वहाँ का रिवेन्यू को देखता है। तो सबके लिए अपने कुछ काम थे। तो यहाँ पे मैंने बताया कि बैंक क्या है ना, वहाँ के रिकॉर्ड्स को देखता है कि लोगों के पास कितनी ज़मीन है, उसके हिसाब से वहाँ पे लोन प्रोवाइड करता है। तो यही सब सब कुछ यहाँ पे बताया गया है। What is Svamitva scheme? Svamitva stands for the survey of village and mapping with improvise technology in village area. तो देखो ये नाम की जो फुल फॉर्म है ना, यही हमको बता रही है कि जो गांव है वहाँ का सर्वे किया जाए। सर्वे बोले तो हर एक चीज़ का पता किया जाए, वहाँ पे लोगों के पास कितनी ज़मीन है, क्या क्या वो काम धंधा करते हैं और उनकी सैलरी इनकम क्या है, ठीक है। तो ये सब है ना सरकार को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं ताकि जो आगे की जो स्कीम आने वाली होती हैं या फिर जो स्कीम जो जिन चीज़ों की इनके पास कमी है तो उस कमी को कैसे पूरा किया जाए, इन्हीं इंफॉर्मेशन के हिसाब से सरकार क्या है ना आगे काम करती है कि भाई जिस चीज़ की कमी उनको लगेगी ना उससे रिलेटेड सरकार कोई स्कीम निकाल देगी। तो इस वजह से सर्वे करना ज़रूरी है और उस एरिया की मैपिंग की जाती है, ठीक है। पूरी बाउंड्री वगैरह की, इस गांव की बाउंड्री कितनी है, कितनी यहाँ पे ज़मीन है और कितने लोगों के नाम पे ज़मीन है, तो इस टाइप की मैपिंग की जाती है बढ़िया से बढ़िया टेक्नोलॉजी से विलेज एरिया की। और ये एक तरह की सेंटर सेक्टर स्कीम है, मतलब पूरा पैसा सेंटर के द्वारा लगाया जाएगा। इसको कब लॉन्च किया था? पंचायती राज डे के ऊपर लॉन्च किया गया था 24 अप्रैल 2021 में। इसकी नोडल मिनिस्ट्री की बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज, और ये जो सर्वे ऑफ INDIA है वो इसका टेक्नोलॉजी इम्प्लीमेंटेशन एजेंसी है। तो इसके अंदर प्रॉपर्टी वैलिडेशन, मतलब कि इनके पास कितनी प्रॉपर्टी है और उसका सॉल्यूशन करती है रूरल INDIA के अंदर, ठीक है। रिकॉर्ड ऑफ राइट्स की भाई विलेज हाउस होल्ड के जो ओनर्स हैं रूरल एरिया के अंदर उनको प्रॉपर्टी कार्ड्स को इशू करना कि उनके पास इतनी ज़मीन है और उसको दिखा के वो बैंक से लोन भी ले सकते हैं। और जो डिमार्केशन है कि गांव का एरिया कितना है उसको भी किसी ड्रोन की हेल्प से सर्वे किया जा सकता है। तो यहाँ पे यही सब बताया गया है। Nomenclature of property card, property card को कहाँ पे किस नाम से जाना जाता है? लाइक टाइटल डीड्स के नाम से जाना जाता है हरियाणा में, रूरल प्रॉपर्टी ओनरशिप रिकॉर्ड ये बोला जाता है कर्नाटका के अंदर, अधिकार अभिलेख मध्य प्रदेश के अंदर, सन सनंद महाराष्ट्र के अंदर, स्वामित्व अभिलेख ये उत्तराखंड के अंदर इस नाम से जाना जाता है, और घरौनी कहाँ पे उत्तर प्रदेश के अंदर। अब बात करेंगे आचार्य कृपलानी जी के बारे में। Acharya J P J B Kripalani. Recently Prime Minister of India has paid tribute to Acharya Kripalani on his Jayanti.
ये थे कौन? इनका जन्म हुआ था 11 नवंबर 1888 के अंदर हैदराबाद के सिंध एरिया में। इनका जो ओरिजिनल नाम था Jivat Ram Bhagwan Das Kripalani, J B Kripalani, but was popular popularly known as Acharya. Acharya के नाम से इनको क्या है ना पहचाना जाता था लोगों के द्वारा, आचार्य कृपलानी। एक तरह से इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंस एक्टिविस्ट थे, भारत को आज़ादी दिलाने में इनका भी अहम योगदान रहा है। इंडियन पॉलिटिशियन भी थे, एजुकेशनल एजुकेशनलिस्ट भी थे। 1912 से 1927 तक एजुकेशनल एजुकेशनिस्ट की बात करते हैं, ठीक है। 1912 से 1927 के टाइम पे इन्होंने काफ़ी अलग अलग जगह पे पढ़ाया है, ठीक है। तो और फ्रीडम मूवमेंट के बारे में लोगों को जागरूक किया है। और जो इनका आचार्य के नाम से कब से विख्यात हुए थे, कब से जाना गया था, अराउंड 1922 से, जब इन्होंने गुजरात के विद्यापीठ के अंदर पढ़ाना स्टार्ट किया था, जिसको फाउंडेशन किसने किया था, महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया था। एनवायरमेंटलिस्ट की बात करें तो इन्होंने विद्या विनोबा भावे के साथ मिलके जितना भी जो एरिया है, जो कंजर्वेशन का काम है, उनके साथ में मिलके ये इस काम को स्टार्ट किया था। 1970 के समय की बात है। इंडिपेंडेंस एक्टिविस्ट की बात करें तो ये गांधी जी के साथ मिले हुए थे 1917 में, जब गांधी जी ने जो इंडिगो वर्कर्स का कोज था उनको उठाया था, उस मुद्दे को उठाया था गुजरात के अंदर। और साथ ही साथ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में भी ये जो कि 1920 से 22 तक चली थी, उसमें भी इनका अहम भूमिका रही है, गांधी जी के साथ में रहे हैं वहाँ पे भी। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो कि 1930 में स्टार्ट हुई थी, क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 में, तब भी ये उनके साथ थे। और आईएनसी के प्रेसिडेंट भी रहे हैं, ठीक है, इंडिपेंडेंस के टाइम पे। और जो गवर्नमेंट बनी थी 1946 से सैंतालीस में, और साथ ही साथ जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उसका भी हिस्सा रहे हैं। पॉलिटिकल कैरियर की बात करें तो ये एक फाउंडर रहे हैं किसके, किसान मजदूर प्रजा पार्टी के, जो कि इंडिपेंडेंस के बाद में आ गई थी और इन्होंने कांग्रेस को उस टाइम पे छोड़ दिया था। He was elected in Lok Sabha के अंदर भी ये चुने गए थे उन्नीस सौ बावन में भी, सत्तावन में भी, तिरसठ में भी और सड़सठ में भी, as a member of Praja Socialist Party, ठीक है। He was he moved his first ever no confidence motion, सबसे पहला नो कॉन्फिडेंस मोशन इन्हीं के द्वारा मूव किया गया था लोकसभा के अंदर उन्नीस सौ तिरसठ में, जैसे ही इंडो चाइना वार ख़त्म हुई थी उन्नीस सौ बासठ में। उन्नीस सौ तिरसठ के अंदर सुचित सुचेता कृपलानी जो कि इनकी बीवी थी, वो कांग्रेस लीडर रही थी और चीफ मिनिस्टर बनी थी उत्तर प्रदेश की, और पहली ऐसी वुमेन थी कंट्री की जिनके हस्बैंड, जिनका नाम क्या था, आचार्य कृपलानी, वो इनके अपोनेंट रहे थे, ठीक है, इनके अपोजिशन में खड़े हुए थे कांग्रेस में। सॉरी, इनकी बीवी के कौन सी पार्टी से चीफ मिनिस्टर बनी थी यूपी की, कांग्रेस पार्टी से बनी थी, और ये आ, उसके अपोजिशन में खड़े थे कौन सी पार्टी से, Kisan Mazdoor Praja party, sorry Praja Socialist Party.
He was critic of Nehru's policy and Indira Gandhi's rule. तो उनके जो पॉलिसीज़ थी और जो इंदिरा गांधी के काम करने का जो तरीका था उनको ये नहीं इतना मानते थे, ठीक है। तो इस वजह से इनको इमरजेंसी के टाइम पे 1975 में अरेस्ट भी कर लिया गया था। बुक्स की बात करें तो माई टाइम्स जो कि इनकी ऑटो बायोग्राफी थी, इनकी डेथ के बाद 2004 के अंदर पब्लिश हुई थी। कृपलानी ने काफ़ी सेवरल बुक्स को भी लिखा था, ऑथर रहे हैं, जिसमें कि Gandhi ji sorry including Gandhi his life and thoughts 1970, तो वो भी इनके द्वारा लिखी गई थी। ये था आज का लेक्चर, कैसा लगा मेरे को बताइएगा ज़रूर, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब ना हो तो प्लीज़ कीजिएगा। और इसकी पीडीएफ आपको कहाँ पे मिल जाएगी, मेरे Telegram पेज पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वन मोर थिंग, मैं सोच रहा हूँ कि प्रॉपर प्योर हिंदी मीडियम के लिए जो करंट अफेयर है मैं वो स्टार्ट कर दूँ नेक्स्ट मंथ से। तो येस या फिर नो, प्लीज़ मेरे को कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइएगा। Thank you, have a nice day.